नमस्कार, आप सभी का स्वागत है StarCity News में। मैं इस वक्त दिल्ली के बुराड़ी विधानसभा मुकुंदपुर वार्ड नंबर आठ में मौजूद हूँ। साथ ही हमारे भारतीय जनता पार्टी से विष्णु गोस्वामी जी हैं, अभी हाल ही में पूर्वांचल मोर्चा मुकुंदपुर के अध्यक्ष बनाए गए हैं। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
जी सर।
सर सबसे पहले आप अपनी पूरी टीम को क्या मैसेज देना चाहते हैं सर? पंद्रह साल की आपकी राजनीति में आपको आज पूर्वांचल मोर्चा का अध्यक्ष की जिम्मेदारी दी सर, क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, पार्टी ने मेरे को समझा इस लायक, हमने पंद्रह साल से भारतीय जनता पार्टी का एक सिपाही के रूप में काम करता रहा और आज के पार्टी ने देखा कि ये लायक हो गए हैं तो हमको अपने पद पर नियुक्त किया।
बिल्कुल। हम्म।
हमारा यही है कि हम अपने भारतीय जनता पार्टी को मुकुंदपुर वार्ड
जी।
आठ में हम पूरी को जगाएंगे। जो हमारे पिछड़े हुए हैं, अभी बहुत पीछा था यहाँ, हम पूर्वांचल के यहाँ लोग दूसरे दूसरे राजनीति में बटे हुए हैं, अब उनको हम इकट्ठा करके लाने का काम करेंगे और यहाँ से भारतीय जनता पार्टी को पूरी बहुमत से हम ललकार करके अपना टीम को मजबूत करेंगे।
जी जी जी। बटे हुए जी। हम्म। मजबूत करेंगे जी।
जी।
तो चौबीस के चुनाव में सर आप क्या कहना चाहेंगे सर?
चौबीस के चुनाव में सर हमारा लोगों का यहाँ से पाँच लाख से ज़्यादा हम मनोज तिवारी को जिताने का काम करेंगे।
अच्छा, तो इस बार तीसरी बार जैसे मौका दिया मनोज तिवारी जी को, कैसा लग रहा सर और आने वाला समय कैसा रहेगा सर मनोज?
जी। अच्छा रहेगा सर। आने वाले समय में हमारे भारतीय जनता पार्टी का एक मनोज तिवारी ऐसा सख्त नेता हैं जो कि हमारे पूरी उत्तरी पूर्वी का ध्यान में, काम में, हर काम, कितने विद्यालय खोले, रोड, मेट्रो, कार्य के मो, मोदी जी का जो सपना है वो सपना को साकार पूरा करने के लिए मनोज तिवारी जी नहीं लगे हुए हैं।
अच्छा। जी। हम्म। सपना है जी। अच्छा, मुकुंदपुर जो आपका वार्ड है या आपकी जो पूरी लोकसभा है, मनोज तिवारी जी ने इन दस सालों में क्या काम किए सर?
जी सर, यहाँ पर बहुत काम हुआ है। मेन झील रोड बना है, मेट्रो का पास कराया उन्होंने, और और ये जो नाले का है इसमें लगा है।
ओके। हम्म हम्म।
अभी जो उद्घाटन हुआ है पीछे अभी दो ढाई करोड़ रुपया के जनता विहार से सूरत बिहार रोड का भी उद्घाटन हुआ है।
हम्म। अच्छा अच्छा।
इस रोड को हमारे मुकंदपुर से लेकर के जनता विहार तक पास कराने में उन्हीं का सर्व सर्वश्रेष्ठ नाम है।
अच्छा, तो अभी समस्या फिलहाल क्या क्या है सर मुकुंदपुर वार्ड में अभी?
सर अभी तो मुकुंदपुर में समस्या ही समस्या है। आम आदमी पार्टी का यहाँ पर विधायक है, ऐसा नरक बना दिया है, आदमी को चलने में दुर्लभ है, किसी तरीके से रास्ता नहीं छोड़ा है इसने।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
सब गरीब आदमी को इतनी परेशान कर दिया, जिसके पास गाड़ी है, साइकिलें हैं, ई रिक्शा से औरतें इतनी एक्सीडेंट हो रहा है, इतने पलट जाती है, किसी का हाथ टूट रहा है, किसी का पाँव टूट रहा है। और उन्होंने यहाँ के पैसा सारा सारा ठेकेदारों से उन्होंने पहले कमीशन लेकर के ऐसा रख दिया है कि आज ठेकेदार कोई काम करने के राजी नहीं है।
जी सर। तो मतलब इतनी समस्या देखने को मिल रही सर, इसके लिए कोई गुहार नहीं लगा रहा था?
सर गुहार अब इन, इस समय तो शासन विधायक का है, जो पैसा मेरा केंद्र सरकार ने दिया है सत्तर हजार करोड़ रुपया जो मिलता है, एक वार्ड का जो हिस्सा पड़ता है उसका दस परसेंट भी अभी खर्चा नहीं किया इन्होंने।
जी। नहीं खर्च कर जी।
इसलिए नरक हुआ है। नहीं तो हमारा अगर हिस्सा खाली खर्चा कर दे तो आज मुकंदपुर चमक जाएगा।
तो मतलब सर विधायक को जिताने वाली भी जनता है, तो जनता नहीं उतरती सड़कों पे, मतलब इतनी समस्या होने के बाद?
नहीं, जनता को अब दिख रहा है ना, इन्होंने जो लालच दिया था बिजली पानी फ्री, बिजली पानी फ्री किसको मिल रहा है? एक गरीब गरीब से आदमी है, वो आज इतने महक बदबूदार पानी आ रहा है कि वो बीस रुपए का बोतल खरीदता है।
हम्म। अच्छा, पानी खरीदना पड़ता है यहाँ पे
जी, सबको पानी खरीदना पड़ता है। एक्स वाई जेड, एक ऐसा कोई घर नहीं है जो कि बोतल का पानी नहीं खरीदता है।
अच्छा। हम्म।
पानी कभी पीने लायक आता नहीं है, पानी में बदबू बदा आता है, बीमार पड़ जाता है आदमी।
तो विधायक मतलब इस तरह से क्यों कर रहा है सर जनता के साथ दुर्व्यवहार?
वो समझ में नहीं आता है जनता से क्यों दुर्व्यवहार कर रहे हैं। वो अपना सिर्फ धन कमाने के चक्कर में आए थे किराए पर रहने के लिए, एक फटे हुए पैंट पहन करके सच्चे ईमानदार कि हम यहाँ के जनता को उठाएंगे, हम जनता को सुनेंगे।
जी। हम्म।
जनता को उन्होंने ऐसा ढकेल दिया, सारा पैसा चूस करके अपना बिहार भेज दिया, अपना यहाँ कोठी बना लिया। जब उनके बड़े मालिक ही चोर निकले तो छोटे को तो कहना ही नहीं है। दिल्ली में आने वाले पच्चीस के विधानसभा के चुनाव में पूरी बहुमत से भारतीय जनता पार्टी जीतेगी।
अच्छा विष्णु जी, आप जैसे पार्टी से जुड़े हुए हैं तो मुकुंदपुर की जो भी समस्या हैं और आप एक पुराने लंबे समय से आप सेवा भी कर रहे हैं, तो कैसे आप लोगों के बीच में जुड़े हुए हैं सर?
बीच में सर हम यही काम के समस्या लेकर के जा रहे हैं, काम हम कराएंगे। और जो हमारा निगम पार्षद जी हैं वो थोड़े थोड़े काम, छोटे मोटे काम हम लोग करा भी रहे हैं।
हम्म। अच्छा।
जैसे छोटे कहीं कहीं टुकड़े फुकरे अपना बन रहे हैं, रोड का भी हम लोग काम कर रहे हैं।
अच्छा अच्छा।
बाकी हम सांसद जिससे कह के करवा रहे हैं।
मगर इतनी जो सड़कें सर देखने को मिल रही है अभी मेन रोड से आए हैं, काफ़ी हालात
मेन रोड तो अभी बनना शुरू हुआ है, इसमें भी हमारा सांसद जी का ही हाथ है, तब बनना शुरू हुआ है।
अच्छा।
हाँ, इलेक्शन, हाँ, इसमें विधायक का नियत नहीं था, लेकिन इन्होंने जोर लगा करके पास करवाया, फिर अपना फंड भी दिया और पाँच करोड़ रुपया को उन्होंने अपना फंड भी दिया है स्पेशल हमारे पार्षद जी को, उसका भी काम बड़े जोरों से चल रहा है।
विधायक का कोई नियत नहीं है। ओके। ओके। अच्छा अच्छा। जी जी। अच्छा, पार्षद कौन है सर अभी विष्णु जी यहाँ के?
यहाँ पर श्री गुलाब सिंह राठौर जी हैं।
अच्छा, काम ठीक चल रहा है इनके?
हाँ जी हाँ, इनका काम अभी ठीक है।
साल सवा साल हो गए सर। साफ सफाई दुरुस्त है विष्णु जी?
हाँ, ये बिल्कुल सही है, इनमें कोई दो राय नहीं है।
ओके।
काम खरे उतरे हैं, खरे काम करते हैं लोगों को।
और आप क्या क्या सेवा कर रहे हैं सर पार्टी से और इसके अलावा?
नहीं, पार्टी में तो हमारा पूर्ण है तो हम पंद्रह साल हो गया जुड़े हुए भारतीय जनता पार्टी में, पंद्रह साल से तो ज़्यादा ही हो गया।
किसी संस्था से भी जुड़े हुए हैं आप? ओके।
जब हमारे लाल बिहारी तिवारी जी हमारे सांसद थे आज के बीस साल पहले, तब से हम उनके साथ जुड़े हुए थे।
हाँ जी, हाँ जी सर, साथ जुड़े हुए थे। ओके
बीच में थोड़ा सा हम लोगों ने इंटरेस्ट लेना छोड़ दिया।
Okay sir.
इसके बाद फिर हमने हमारे गोपाल झा जी लड़े, उनके साथ में फिर हमने जुड़ा, तब से हमने पूरा अपना भारतीय जनता पार्टी को अनुमत कर दिया।
Gopal Jha ji जी। ओके ओके। पार्टी के लिए ओके
और चाहे जो कुछ भी हो जाए, हम भारतीय जनता पार्टी के सिपाही हैं और सिपाही रहेंगे और पूरी बहुमत से काम करेंगे।
ओके। और मतलब आप समय समय पे भी आप जैसे धार्मिक कार्यों में भी आपकी जैसे रुचि रहती है, समय समय पे छठ करना इस तरह।
जी जी हाँ, छठ पूजा हो गया, ऐसे भी चाहे भागवत वगैरह हो गया, धार्मिक काम में भी हमारा पूरा सहयोग रहता है। हम लोग हमारे पार्षद जी भी करते हैं और हमारे तिवारी जी भी सांसद हैं, वो भी इसमें बहुत चढ़ बढ़ के काम लेते हैं, फंड भी दिलाते हैं, पैसा भी खर्च करवाते हैं अपना।
Okay okay.
हाँ, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
सर राम मंदिर में भी आपका योगदान रहा, राम प्राण प्रतिष्ठा।
जी, राम मंदिर में बहुत योगदान रहा हम लोगों को। ये हमारे ये कलयुग में राम बन के मोदी जी ही ने आए हैं और राम जी का स्थापना करवाए हैं।
अच्छा अच्छा। पाँच सौ वर्षों बाद राम जी अपने घर लौटे सर।
जी, और आगे फिर हम लोगों का भी मथुरा पर भी चढ़ाई चढ़ाई है।
मथुरा भी बिल्कुल बिल्कुल
हाँ, कृष्ण जी का वहाँ भी हम लोगों का जोरों से चल रहा है, इसमें भी कारोबार चल रहा है, वहाँ भी हम अपना स्थापना करके ही रहेंगे।
चल रहा है। ओके ओके, ठीक है विष्णु जी।
ठीक है सर, धन्यवाद।
तो ये हमारी सीधी बात विष्णु गोस्वामी जी से स्टार सिटी के साथ मैं जितेंद्र गुप्ता।